हेलो नमस्ते राम राम जी स्वागत है आप सभी का मेरे एक और नए व्लोग में और यह देखो जी यह यहाँ पर न मोर बेट्था था इस पेटीन पर यह एकदम तो उटका गया है यहाँ था है और मोसम देख लो बहुत जबरदस्त हो रहा है मोसम आज कर राम जी पता निकि एक दमता है अपनी माया चेंज कर देवा है और किसी हो टाइम बादर से होका ने अंदीम मीशे का बयोत हो जाव है और अच्छी सी बारी सो भी रही हाल पी लाल वैसे नहीं जेट के मिनें बहुत कम देखन नहीं मिला कर था यह सीन और यह देखो जी आज मैंने बनाई है मै मैकरोनी और इस रेसिपी न अच्छे तoral एंजोय करो विडियो न शकिप्प ना करे ओ एक एक पार्ट बहुत जरूरी है बिना कटे देख्यो विडियो ने और यह देखो जी मैं कर दूँगी मैकरोनी बनाने की त्यारी शूरू मैं डीड कटोरी जबाद स्हyers के अंदर डा लिए और एक चमच डाला है मैंने इसके अंदर नमक इस स्टेज पे इसमें नमक डालना जरूरी इस वज़ेता है क्योंकि ये न अच्छे तह नमकीन हो जावेंगी बहुत बढ़ी आता है और एक चमच डाला है मैंने तेल आप गी तेल रिफाइंड जो भी कुछ डालना चाह वो आपकी मर्जी है पर इसके अंदर मतलव चीकनाट जरूर डालना जाए और जिस टाइम पर यह उबल रही हो ना तो इसने बार बार चलाते रहे यह नहीं न यह निच्छे ते लग जावे हैं और फिर यह निच्छे ते जल जावे हैं और इसके अंदर अजीब सी स्मेल हो कुछ एक सब्जीय की कटिंग मेरे पास ये दो कलड पिस्मला मिर्च रखें रखी ती लाल वाली और तो एकी जीकत यह प्रीश कर रहे क्रिया,ốc indian, ऑरेवाली शिप्रामिर्च प्रीज में है ओना, न लेरी सि γ्रीन धीन केellमेत कहा है या कोर से वह अपने सूलियत के कोडिंग कैसे भी काट सको जो आपने पसंद हो और यह देखो जी मैं यह मैकरोनी वड़को रही है हमारी त्यार में इस नचलनी में तचानकन है एक बरतन में निकाले में क्योंकि इसके अंदर पाणी नहीं रहना चीए बिल्कुल भी अच्छे त है और इसकी खिलन का में राज है वो जो एक चमच ओईल डालना था ना हमने तो ओईल डालना तेल डालना बहुत ज़्यादा जरूरी है जिस तेकिन के अंदर एक चिकनाट सा जाओगा और यह खिली-खिली सी हो जाओंगी बहुत बड़ी अतर यह वारी सब जी यूज करू तो तेल गी रिफाइंड अपने टेस्ट के अकोर्डिंग डाल्स को जो आपने बहुत सारे बंद्यास हैं जो यूज को है कि हमने तेल पसंद नहीं है पर तेल एल्दी हो वह है रिफाइंड वगएर था तो बहुत जादा हो वह है तो तेल सेफ है और यह गर का सर्चों का तेल हो ना वो तो बैस्ट रहा है इस टाइम पर तो सीजन था यह सर सो उठी है तो वैसे निकल वाले हो या फिर चक्की पतली आओ तो बहुत बढ़िया है और यह देखो जी तेल हो गया बढ़िया तो गरम थोड़ा सा मैंने इसके अंदर जीरा डाला था और यह डाली है म अच्छे ताम फ्राई कर लेंगे और इवागा अगर जून का मिनना स्टाट हो लिया है तो बच्चे एक मिने तक गरा रहा रहेंगे बार बार उने कुछ ने कुछ खान पीन का चाहिएगा और अहर टाइम बच्चा था बार का खाना देना बिलकुल भी सेफ नहीं है तो ज बच्चे की तबियत खराब हो जावा है तो यह देखो यह मन इसके अंदर डाला है दो टमाटर की प्यूरी अलकी सी मिर्च थी और थोड़ा सा नमक डाला है नमक थोड़ा अलकाई रखेंगे क्योंकि मैकरोनी इस टाइम पर मैंने उबाली थी तो उसके अंदर नमक मैंने डाल दिया था वह अच्छे से नमकीन हो रही है और यह थोड़ी सी कस्मीरी लाल मिर्च डाली है इस तो सिर्फ कलर आवेगा अगर आपके पास है तो डाल दो अधर्वाइस रहने दो कोई भी जरूरी नहीं है सबजी तो आप अपने टेस्ट के कोई भी डास को जो भी आप क्योंकि कई मिनट हो गे थे पर यह जैसे की 80% वह रही है तो अपने आप अलग अलग हो जाओ अगर जो यह पूरी की पूरी अच्छे तो कुक कर रख्योंदी ना हमने सो की सो परसेंट तो यह चिपक के बापा सा बन जाता तो इसी वज़ेता यह सिर्फ 80% वाल नहीं है थ अच्छे ते थोड़ी सी ज्यादा देर तक होंने क्योंकि मट्र में छच्छा परंण थोड़ा सा देर ते जावे हैं थोड़ी इस नहीं कच्छी नहीं अंदर तो सब पहले मैं इसन्माटर यह प्राई करूंगी और यह मट्र एकएड मिनट तक इंदर तक पक जावेंगा अच्छे ताफ राई हो लिए लाजवाब टेस्ट भी कलर भी भूत अच्छा रवब है और यह सबजी हमने ज्यादा नहीं पकाणी है सिर्फ अलकी फुलकी सी पकाणी है जिस ते की सिर्फ कच्छेपनकी समयल निकल जावे क्योंकि ज़्यादा कूक कर दी तो यह फिर बहुत ज़्यादा सोफ्ट सोफ्ट सी हो जावेंगी तो वह अच्छी नहीं लगती है अगर जो थोड़े सा करारा पंसरव है ना तो वही बड़ी अलग है और यह थोड़ा सा डाला है मैंने इसके अंदर नमक जिस्ते कि अलकी से जो वैसे मैकरोनी में भी नमक है और जो वो टमाटर की प्यूरी त्यार करी थी उसके अंदर भी तो नमक थोड़ा सा अलका-अलका सा ही रहे क्यों कहीं ज़्यादा नमक न बन जाव और फिर लास्ट में कुछ एक सोस भी यूज़ करेंगे हम तो उसके अंदर भी नमक होग तो दूसरी गैस पर उन रख दी है चाय क्योंकि इंतजार उन पर नहीं रहा है तो वह बोले कि चल तू जल्दी सी इसने बना और मैं इतने चाय बना दूंगा और यह देखो जी जो सबजी मारी पक गी थी दो एक मिनिट का प्रोसेस था यह क्योंकि ज्यादा नहीं पकानी भरे जब अच्छी लगहा है और मैं कर देंगी बिन सर्व और यह देखो जी मैकरोनी मारी बनका होगी है तियार यह मैंने ढ ली इसके इंदर टोमैटो सीस दाली है टोमैटो सीस वैसे तो Bentवार बन जाब पर बच्चे के साथ already इतना काम हो जाव है कि इतना possible नहीं हो पाता करना की sauce भी बना पर आगए वीडियो में मैं जरूर तो जरूर ये वारी sauce बनाने की recipe शेयर करूंगी क्योंकि मैं कई बार बनाऊं हूं और बहुत अच्छा टेस्ट बजार तबी अच्छा टेस्ट आवे है और सबसे बड़िया चीज की safe है वो हम अपने बच्चा आँख बंद करके देश के हैं क्योंकि बच्चा की safe का पर जब बात आवे हैं तो मा तो कुछ ज़्यादा ही active हो जाया करें उस time पर उसका यू रहा करें कि तने थोड़ी वो दिक्कत बेशकाओ पर तेरे बच्चा ने कोई दिक्कत नी होनी चीए तो मैं थोड़ी सी मैनत करके बच्चा की खातर गर पे बना दिया करूं और यह देखो जी यह मैकरोनी एक नंबर की जमाल लाजवाब मैकरोनी बन रही थी और यह शाम के टाइम की वीडियो है मैंने कपड़े दोए थे आज और यह कपड़ मोसम आज कल पता निवाय मैं बता रही थी कि एकदम तो मोसम पल्टी मार जावा है कपड़े तो मेरे सूख लिया है पर आंदी आगी थी और कुछ इन कपड़ा पर दूल सी चड़ थी और फिर यह बार-बार निच्छे गी रहे थे तो मन सुचा गी चलो मैं एक बर यह कप पॉंच निम्टन में नियान दी और आरव विदानसी की इतनी जादा जीद करया जावा है और चोट यह गाड़ी का साइज तो छोटा है पर दोन उजना ने के टाइम पर चाहिए और भी रखे हैं साइकिल है रिक्षा है पर कोई ऐसा कोई सी चीज का अधिल लगा तो साइ इंजेक्शन लगवाने कहतर बेज रखी है जब उसका इंजेक्शन लग जावगा वह गर पर आजावी दे नोटों की क्यों कर छैत पर लोटे लोटे गूम रहा है और एक यह पानी की बोटल इस बोटल में कितनी है छिपागा दर्द यह वो है जो अरिद्वारत गंगा ज अर्वेदांसी तो इतनी पक्की हो रही है दिन मनु नहीं पता दो बार कपड़े चेंज करवावा या तीन बार कपड़े चेंज करवावा है इस मारानी के तो साथ पांच ने निमठकन नहीं देती और जब इस नहीं उपता लग जावे हैं कि हां मम्मा ने कहीं फोन रख देतू कुछ खुराफात और मैं आज कपड़ा गीता यहीं छत पर बनाऊंगी क्योंकि मोसम बहुत बड़ी आ हो रहा था और खाट उस पर रखी है अंदर यहां पर तीन के निच्चे रखी है तो मैंने सोचा कि चली कांदू की होगी यहीं पकर कारका ननी इटाई नहीं मॉसम बोत बड़ी आ और मोसम हो रहा है श्रांसी थरा चैन्सरी और यह देखो जी दूद ठा बहुत ज्यादा गरम तो मैंने सुचा कि जल्दी सी थंड़ा हो जावागा यह फ्रीज में रख देंगे जल्दी काम बन जावागा तो मैं इस दूद ने लिया या थी उपर औ यह एक तसला पाणी का बरका ने इसके अंदर रखिए दिया अपने आप गूमन लग रहा है यह वा हमेवे इतनी तेज अवा चल रहे है कि अपने आप चकरी का टन लग रहा है यहां पे इस पाणी के टब में और यह देख़व आ जागा है यह मंकी यह राई दर देख दिख कि पिछे जब पिछे गिर जेगा कि अब बंदाल मंती तपड़ विमारा गाते रहे हो यह मंती मंती कर रहे हैं यह मंकी तेरा बाई है पिछड़ जा यह निच्चे विदानसी बोलन लग रही है तो मैं उसी ने दिखन लग रही है कि कहां सी है वह आज विदानसी यह इसने कहीं ततर बूज का यह फस रहा था मंकी ने तो उसी दंदल रहा था यह देख लिवा जा रहा हुपर देख पड़ा है क्यों रूश्या मेरे बेटा इसके रूशन का मेन कारण देखियो कि यह है बता तो क्यों रूश्या उपर कर मूं पहला नू बता कि इसलिए हुआ है यह बता नियुक अ बेटा युक अड़ कर दिया था न है ओ पागल बच्चे अच्छा ये बता पर यूप आला रूश्या क्यों पहले मंमा ते यह बता कि इसलिए रूश्या हूँ उठिया मेरे बिट की है मेरे चौट आशह प्रिंस मैं पहला नू बता क्या ये ते ही रूश्या है तू क्यों रूश्या हरे चाय नी दी ममा ने है चाय ची ये थी चाय ची ये दी चली बना ले हम चाय है इधर देख पहला मेड़ साइड पहला को की ममा चाय बना कर लेकाऊ और अरब चाय के लिए रूश रहा है कि मममा ने चाय नीदे मिलते हैं न यह बात बता छोटा बच्चा कोन चाय पिया कर रहे हैं सारी अन्तु चाय की बाट देख्या जावाई वेदांसी का बीचाय पिया है ओ गंदे बच्चे अगर आपने वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो जादा जादा लाइक करो शेयर करो कमेंट के तुरी बताओ कि आपने वीडियो कैसी लगी है और जो भी कोई मेरे चैनल पर नया है तो प्लीज वो मेरे चैनल में सब्सक्राइब करो ठीक है जी मैं इबारों कर देख्या कर देख्यों करे चैनल में जारों कर दो